डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। अपनी वीडियो श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज हम कुंभ यानी कि एक्वेरियस की तरफ चलेंगे। ऐसी दस वजह जो इनके जीवन में दुख का कारण बनती है। अब इन दस पॉइंट्स को आप अपनी अपने नेगेटिव ट्रेट्स भी कह सकते हैं, अपनी कमियां भी कह सकते हैं। एक आलोचनात्मक रवैये से ये वीडियो नहीं बनाई जा रही। ये वीडियो इसलिए बनाई जा रही है कि इन पॉइंट्स को आप जानें, इनको कंसीडर करें और इन पर काम करें। कहाँ से देखें? देखिए, भारतीय ज्योतिष बहुत विस्तृत है। ये कहना कि केवल लग्न का ही प्रभाव होता है या फिर चंद्र राशि का प्रभाव होता है कुंडली पर, एक गलत चीज़ है। एक व्यक्ति के जीवन में लग्न का प्रभाव भी होता है और राशि का प्रभाव भी होता है। तो अगर आपका लग्न कुंभ है तब भी आप इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं, अगर आपकी चंद्र राशि भी कुंभ है तो भी आप इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। इसके साथ ही इस वीडियो में वो राशियां भी बताऊंगा जिनसे थोड़ा संभल के रहिएगा। एक ऐसा समय या वो पार्ट ऑफ your life जिसमें थोड़ा सा आपको अनकंफर्टेबल फील करना पड़ता है, और एक उपाय बताऊंगा जो आप निरंतर करेंगे तो जीवन में सकारात्मकता बनी रहेगी। एक ऑब्वियस बात है, कुछ लोगों के पिछले वीडियोस पे कमेंट्स आए थे कि क्या सिर्फ इस उपाय से सब कुछ ठीक हो जाएगा। मैंने कभी नहीं कहा। मैंने एक सिंपल उपाय बताया है जो आप रेगुलरली करेंगे तो जीवन में सकारात्मकता बनी रहेगी। अब आपकी कुंडली में कौन सी दशा चल रही है, क्या प्रभाव हो रहा है उसका, कौन से योग बने हुए हैं, मुझे वो नहीं पता। तो अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है तो जिस भी ज्योतिषी पर आप भरोसा करते हैं उनसे विश्लेषण करा लीजिए और क्या प्रॉब्लम है उसको जानिए। उपाय तो तब आप करेंगे ना जब आपको पता होगा कि आपकी कुंडली में प्रॉब्लम क्या है। तो ये उपाय केवल एक नॉर्मल उपाय है जो आप निरंतर करते रहेंगे तो सकारात्मकता जीवन में बनी रहेगी। तो शुरुआत करते हैं कुंभ यानी कि एक्वेरियस के लिए इस महत्वपूर्ण वीडियो का। सबसे पहला पॉइंट जो इनके जीवन में दुख लाता है वो है इनका बहुत पॉजेसिव होना। अत्यंत पॉजेसिव होते हैं। ये जिस व्यक्ति को पसंद करते हैं उसके लिए इतने पॉजेसिव हो जाते हैं कि कुछ भी कर गुजरने को रेडी हो जाते हैं। पर प्रॉब्लम ये आती है कि शायद वो व्यक्ति इनके लिए उतना पॉजेसिव ना हो या इनके बारे में वैसी भावना ना रखता हो।
तो यहाँ पे एक इम्बैलेंस आ जाता है और ये जो इनका ओवर पोजेसिवनेस होना है, ये इनको लोगों से दूर कर देता है। कई बार तो जिनके चंद्रमा ज़्यादा प्रभावित हैं, जिनके शनिदेव ज़्यादा प्रभावित हैं या उनके लग्न पर इन दोनों का बहुत प्रभाव है, वो लोग इतने पॉजेसिव हो जाते हैं कि वो कुछ भी कर गुजरने को रेडी होते हैं उस व्यक्ति के लिए जिसको ये पसंद करते हैं। अब वो प्यार में हो, संबंधों में हो, किसी भी चीज़ में हो, जिसको ये पसंद करते हैं उसके प्रति बहुत पॉजेसिव होते हैं और किसी भी चीज़ की अति हमेशा हानिकारक होती है। दूसरा पॉइंट, एंगर, गुस्सा। बहुत गुस्सा होता है इनमें। कुछ लोग कहेंगे कि भाई ये तो कुंभ है, एक बहुत ही शुभ राशि है, इनका साइन एक जल डिनोट करता है, वाटर फैक्टर डिनोट करता है क्योंकि कुंभ में घड़ा होता है। नहीं, तब भी इनमें गुस्सा बहुत होता है। लेकिन हाँ, जैसे ये 35-40 क्रॉस करते हैं इनका गुस्सा बहुत कंट्रोल हो जाता है। लेकिन उससे पहले बहुत ज़्यादा इनमें एंगर होता है। स्पेशली जो मेल होते हैं कुंभ के, बहुत ज़्यादा संभावना है कि 30-35 से पहले उनकी कई बार लोगों से हाथापाई, एग्रेशन, ये सारी चीज़ें हुई होती हैं, जिसके कारण ये प्रॉब्लम में भी पड़ते हैं। फिर जैसे जैसे जीवन का चक्र आगे चलता है, व्यक्ति को समझ आता है कि भाई हम गुस्सा करेंगे तो सामने से भी रेसिप्रोकेट होगा, उसके गलत कारण भी होंगे, उसके गलत इम्पैक्ट भी पड़ेंगे, तो फिर वो थोड़ा अपने आप को कंट्रोल करने लग जाते हैं। लेकिन 30-35 से पहले तो इनके अंदर बहुत गुस्सा होता है। तीसरा पॉइंट, संभावनाओं से भरे होते हैं, इनके अंदर बहुत टैलेंट होता है, लेकिन जीवन में ये इनको एक पुश चाहिए होता है आगे बढ़ने के लिए। कभी-कभी बहुत लेड बैक हो जाते हैं कि भाई ठीक है, मेरे पास इतना है, बहुत है, कर बहुत कुछ सकते हैं, लेकिन अगर इनको पुश ना मिले सही समय पर तो ये आगे बढ़ना छोड़ देते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है इनके लाइफ में कि ऐसे लोगों से घिरे रहें जो इनका सच में अच्छा चाहते हैं, न केवल ऐसे लोग जो सिर्फ अच्छे समय के लिए इनके साथ हों। तो इनको जीवन में पुश चाहिए होता है, बिना पुश के कभी-कभी इनका जो ग्रोथ होता है वो ख़त्म हो जाता है। ये इनका तीसरा पॉइंट है। चौथा पॉइंट, बहुत इमोशनल होते हैं और बहुत एक्सपेक्टेशन रखते हैं लोगों से। अ, ये लोगों से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखते हैं कि हाँ भाई ये तो मेरा अपना है, ये तो मेरा अच्छा ही करेगा, या फिर जब मेरा बुरा समय आएगा तो ये व्यक्ति मेरा साथ देगा। यहीं पे प्रॉब्लम आ जाती है। जब भी आप एक्सपेक्टेशंस बढ़ाते हैं, वो जीवन में हो या किसी से हो, तो प्रॉब्लम आती ही है। एक्सपेक्टेशंस एक रूट कॉज है हमारे जीवन का जो हमें दुख देके जाता है। अगर हम अपने जीवन में एक्सपेक्टेशंस कम कर लें, वो लोगों से हो, अपने जीवन से हो, तो हमारा जीवन सरल होता जाता है। लेकिन ये इनकी प्रॉब्लम होती है, बहुत इमोशनल होते हैं, बहुत एक्सपेक्टेशंस रखते हैं लोगों से, और इनके दुख का कारण चौथा नंबर का ये बनता है। पांचवा पॉइंट, कभी-कभी इनके खर्चे इतने बढ़ जाते हैं कि कोई कंट्रोल ही नहीं रहता। मैं ऐसे कई कुंभ लग्न कुंभ राशि के जातकों के जा, को जानता हूँ जो मेरे रिलेशन में भी हैं, मेरे क्लाइंट्स भी हैं।
जो अपनों के लिए, जो कोई उनका बेटा हो बेटी हो, केवल उनके शौक पूरे करने के लिए लोन ले लेते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि जब वो सिर्फ शौक, ज़रूरत नहीं, शौक पूरे करने के लिए लोन ले सकते हैं तो उनका खर्चा कहाँ जाता होगा। तो पांचवा पॉइंट है इनका कि इनके खर्चे अनियंत्रित हो जाते हैं कभी-कभी, फिर बाद में ये पछताते हैं। अगर इनकम में कुछ प्रॉब्लम आ गई तो फिर वो लोन ही देते रह जाते हैं। छठा पॉइंट, कभी-कभी इनके जीवन में ऐसा फेज आता है जब ये बहुत लेजी हो जाते हैं। एक होता है लेजीनेस, एक होता है अत्यंत लेजीनेस। तो वो अत्यंत लेजीनेस का ये कभी-कभी शिकार बन जाते हैं। उसका एक ये भी कारण है कि ये स्थिर राशि है, 2 5 8 11 ये स्थिर स्वभाव की राशि है। कभी-कभी इन सभी में जब एक लेजीनेस का फेज आता है तो वो ऐसा स्ट्रांग आता है कि और कुछ करते ही नहीं है और इतने लेजी हो जाते हैं कि अपना ही कुछ ना कुछ नुकसान करा बैठते हैं। तो लेजीनेस इन फेजेस इनका छठा पॉइंट बनता है जो उनको दुख देता है। सातवां पॉइंट, वैसे कंट्रोल्ड रखते हैं अपनी वाणी को, लेकिन जब ये वाणी पर संयम खोते हैं तो इतनी बुरी चीज़ें बोल देते हैं, ऐसी ऐसी चीज़ें बोल देते हैं जो न केवल अशोभनीय होती हैं, वो ऐसी चीज़ें होती हैं कि व्यक्ति को थोड़ा अनसोशल भी बना दें, क्योंकि दोबारा वो व्यक्ति फिर इनसे बात नहीं करेगा और जो लोग इनकी बातें उस समय पे सुन रहे होंगे वो भी इनसे दूरियां बना लेंगे। वैसे कंट्रोल रखते हैं, कोशिश करते हैं कि हाँ मैं ना बोलूँ, मैं ना बोलूँ, मैं ना बोलूँ, लेकिन जब वो सीमा का बांध टूटा, जब वो वाणी पर नियंत्रण खोया, फिर तो इनके मुख से ऐसी ऐसी शुभ बातें निकलती हैं कि जो वो सुन रहा है वो भी थोड़ा चौंक जाता है। तो अपनी वाणी पर नियंत्रण खोना इनका सातवां दुख का कारण बनता है। आठवां कारण, कभी-कभी ये किसी एक पर्टिकुलर चीज़ में इतना खो जाते हैं, इतना खो जाते हैं कि ये बाकी सब भूल जाते हैं कि जीवन में क्या चल रहा है। फॉर एग्जाम्पल करियर ही ले लीजिए, कभी-कभी करियर में इतना फोकस हो जाते हैं कि इनको पता ही नहीं कि इनकी लव लाइफ में क्या चल रहा है, मैरिड लाइफ में क्या चल रहा है, घर वाले क्या कर रहे हैं, माता-पिता क्या कर रहे हैं, बच्चे क्या कर रहे हैं। उसके कारण जीवन में एक इम्बैलेंस आ जाता है। क्योंकि अगर आप रिलेशन में है, रिलेशन मतलब कि सबके साथ, सिर्फ बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड वाला नहीं, तो उनको भी समय देना पड़ता है। आप ह्यूमन एक सोशल एनिमल है, सबने सुना होगा। तो अगर आप सोशल नहीं रहेंगे तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आएगी। तो ये जो एक ही पर्टिकुलर चीज़ में खो जाना और जीवन में इम्बैलेंस लाना, ये इनके जीवन में दुख का आठवां कारण बनता है। नवा कारण, ये अपने दोस्तों पर बहुत भरोसा करते हैं इनिशियली, इतना भरोसा कि जिसको कहते हैं कि अंधविश्वास, आंख मूंद कर, वो पैसे की बात हो, कुछ भी बात हो, घर के सीक्रेट्स बताना हो, अपने ट्रेड सीक्रेट्स बताना हो, बिजनेस के, सब कुछ बता देते हैं, पैसा भी दे देते हैं, को, कोई बात नहीं दे देना, कल दे देना, जब आएंगे तब दे देना। और फिर इन्हीं लोगों से इनको, इन्हीं दोस्तों से या कथा तथाकथित दोस्तों से इनको जीवन में नुकसान होता है, विश्वासघात होता है। कई बार मैंने देखा है कि इनके दोस्त इनसे पैसे लेते हैं अपनी मजबूरी बताकर और फिर इनसे कभी बात भी नहीं करते, इनके फ़ोन उठाना बंद कर देते हैं।
और वहाँ से पैसा फिर वापस आता नहीं, जिसको हम कहते हैं बैड डेप्ट। वो फिर इनका बैड डेप्ट ही बनकर रह जाता है, वो पैसा वापस आता नहीं है। इनको वो पैसा वापस आने का इतना दुख नहीं होता, इनको दुख ये होता है कि उस व्यक्ति ने जिस पर इन्होंने इतना विश्वास किया था, उस दोस्त पर जिनको इन्होंने अपने भाई से बढ़कर माना था, उसने विश्वासघात किया, वहाँ इनको ज़्यादा दुख होता है। पैसा आए ना आए वो इतना दुख नहीं होता इनको। दसवां पॉइंट, बहुत ज़िद्दी होते हैं, टू मच स्टबन। इतने कभी-कभी ज़िद्दी हो जाते हैं, वो जो ज़िद्दीपना है वो कभी-कभी अकड़ में भी बदल जाती है। कि मैंने ये देखा है कि छोटी सी चीज़ जहाँ पर कॉम्प्रोमाइज़ किया जा सकता है वहाँ पर इनके अंदर अकड़ आ जाती है और उसके कारण कई लोगों से इनके संबंध भी बिगड़ जाते हैं। ऐसा लेवल तक इनका स्टबर्ननेस जा सकता है। मैं ये नहीं कह रहा कि पूरे जीवन में ऐसे होते हैं, लेकिन ऐसी बातों पर अटक जाते हैं जहाँ पर कॉम्प्रोमाइज़ किया जा सकता है, लेकिन वहाँ पे अपनी अकड़ दिखाते हैं। भले ही एक साल बाद, छः महीने बाद इनको लगे कि हाँ यार वहाँ पे मैं अगर थोड़ा फ्लेक्सिबल रहता तो आज चीज़ें ठीक होती, लेकिन उस समय एट that moment उनमें स्टबर्ननेस आ जाता है और ये भी इनके दुख का एक कारण बनता है। तो ये दस कारण थे। आ, मैं कोशिश करूंगा कि आने वाले समय में इसका एक पार्ट टू भी निकालूं। अब बात करते हैं ऐसी राशियां, ऐसे लग्न जिनसे इनको बच के रहना चाहिए। लियो, सिंह और कन्या, इनसे थोड़ा इनको बच के रहना चाहिए, वो इनके जीवन में दुख कहीं ना कहीं लेके आते हैं। अर्ली चाइल्डहुड इनका थोड़ा ट्रोमेटिक रहता है, थोड़ा प्रॉब्लम होती है वहाँ पे, फाइनेंशियल भी हो सकती है, घर में भी प्रॉब्लम हो सकती है, इनकी माता जी को कोई प्रॉब्लम हो सकती है। और आफ्टर फिफ्टी, आफ्टर फिफ्टी क्यों? क्योंकि हमेशा एक इनके अंदर डिटैचमेंट की फीलिंग आ जाती है जैसे ये पचास के आसपास जाते हैं, संन्यास लेना चाहते हैं, लोगों से दूर रहना चाहते हैं, लेकिन क्योंकि इतने बंधे होते हैं रिलेशंस में अपने बच्चों के लिए, अपने पति पत्नी के लिए, कि ये उससे निकल नहीं पाते और वो जो बंधन है वो इनको रियल का बंधन लगता है और एक असमंजस की स्थिति इनके जीवन में उत्पन्न हो जाती है। इसलिए ये बहुत ईजी फील नहीं करते जब तक ये संन्यास के प्रति बढ़ते नहीं हैं आगे। एक उपाय जो रेगुलर इनको करना चाहिए, महादेव पर यानी कि शिवलिंग पर रेगुलरली हर हफ्ते में एक बार या फिर हर महीने में एटलीस्ट एक बार आपको बेलपत्र अर्पण करना चाहिए और गंगा जल से अभिषेक करना चाहिए। ये करेंगे तो आपके जीवन में निरंतर शुभता बढ़ी रहेगी। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। आप सभी से अगले वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए ओम।